Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। मार्केट में आज क्रैश आया है, गजब का क्रैश आया है, गैप डाउन ओपनिंग भी हुई और उसके बाद भी बहुत मेजर फॉल देखने को मिला। एंड अगर आप हमें फॉलो करते हैं तो आपको ये ऑलरेडी पता था, बहुत क्लियरली हमने डिस्कस किया था कि हम मार्केट में क्यों बुलिश नहीं हैं। क्लियर कट बुलिश थे 25,000 तक, लेकिन 25,000 लेवल पे हमने आपको बता दिया था कि भाई यहाँ कुछ अलग ही कहानी चल रही है, यहाँ पे लोग अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, इस लेवल को ब्रेक करना बहुत मुश्किल होने वाला है और वही एग्जैक्टली हुआ। एंड आज क्रैश देखने को मिला, इवन आज मार्केट 24,000 की भी बिलो गई है। तो डिटेल में आज के इंट्राडे मार्केट देखेंगे क्या एग्जैक्टली हुआ, कैसे आप इंट्राडे ट्रेड्स कर सकते थे, क्योंकि सेटअप ने फिर से बहुत अच्छे से वर्क किया। इंट्राडे भी आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते थे। एंड आगे के लिए अब कल के लिए क्या डिस्कशन है, कैसी मार्केट एक्सपेक्टेड है, क्या हो रहा है मार्केट में, क्यों फॉल आया, क्यों क्रैश आया, सारी चीज़ों की इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है, फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आप डेली ऐसे वीडियो मिस नहीं करना चाहते। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। देखिए सबसे पहले क्रैश आया क्यों, सबसे मेन फैक्टर है कि यूएस में रिसेशन की बातें चल रही हैं, इस वजह से यूएस मार्केट्स बहुत ही ज़्यादा डाउन है और उसी का इम्पैक्ट हमें हमारी मार्केट पे भी देखने को मिला। एंड आप अगर जापान में देखेंगे तो वहाँ इससे कहीं ज़्यादा बड़ा क्रैश आया है। निक्केई आप देखेंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा गिरा है, क्योंकि जापान ने अभी लास्ट वीक रेट हाइक किए थे, उसकी वजह से निक्केई में बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिल रहा है। एंड इसके साथ साथ ईरान और इसराइल के वॉर की न्यूज़ भी आ रही है, तो ये सारी चीज़ें एक साथ आ गई हैं मार्केट में, इसीलिए मार्केट में क्रैश देखने को मिल रहा है। सबसे मेजर फैक्टर तो वैसे यूएस में रिसेशन ही है, क्योंकि जॉब डाटा जो आया था लास्ट वीक वो एक्सपेक्टेशन से काफ़ी कम आया था। तो ये सारे वो न्यूज़ फैक्टर्स थे जिसकी वजह से मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हुई। लेकिन आप न्यूज़ को कभी भी ट्रेड नहीं कर सकते, ये मैं आपको हमेशा समझाता हूँ। हमने 25,000 लेवल पे मार्केट स्ट्रगल करेगी, यहाँ टॉप बनेगा, ये न्यूज़ से आइडेंटिफाई नहीं किया था। ये न्यूज़ सारी चीज़ें बाद में आई है। न्यूज़ आने से पहले मार्केट हमें इंडिकेशन देती है कि कहाँ टॉप बन सकता है, कहाँ पे पोजीशंस में कैसे वर्कआउट हो सकता है। लास्ट टाइम क्या हुआ था, 25,000 मार्केट में आए थे, सडनली मार्केट में बड़ा फॉल आया था। उसी दिन हमने आपको बता दिया था कि भाई इस लेवल पे खेल हो रहा है, इस लेवल पे लोग अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, यहाँ अपनी पोजीशन बुक कर रहे हैं। एक साइकोलॉजिकल नंबर भी है, लोगों को ये टारगेट लाना था मार्केट में, एक बार दिखाना था, और उसके बाद इसके अबव जाती हुई मार्केट अभी नहीं दिख रही है। जिस टाइप का डाटा मार्केट से आ रहा था, जिस टाइप की पोजीशंस मार्केट में बन रही थी, इस वीकेंड भी मैंने आपको बताया था ऑप्शंस में कॉल राइटिंग बहुत ही ज़्यादा थी, इसलिए मैंने कहा था कि मार्केट का सेंटीमेंट ओवरऑल नेगेटिव है। वीकेंड पे भी हमने बात की, गैप डाउन की भी बात की, 25,000 टॉप की भी बात की, तो सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी डिस्कस की थी और वो लेवल्स और डाटा से ही की थी। न्यूज़ तो सब बाद में आई है, हमें नहीं पता था ये न्यूज़ आने वाली है, लेकिन डाटा ये चीज़ें बता रहा था। तो वही चीज़ें अगर आपने फॉलो की होगी तो आपको क्लियरली बताया था मार्केट हमारे लिए बुलिश नहीं है, टॉप 25,000 पे क्यों बनने वाला है वो हमने बार बार डिस्कस किया। एंड आज भी अगर देखेंगे गैप डाउन ओपनिंग के बाद भी, ये नहीं गैप डाउन ओपनिंग में जिन लोगों ने पोजीशंस कैरी की होगी पुट की, उन्हें प्रॉफिट होगा, लेकिन इंट्राडे आप कैसे प्रॉफिट बना सकते थे? बहुत सिंपल सेटअप था। गैप डाउन ओपनिंग हुई, टॉप 24,350 पे ऑलरेडी हमारा लेवल है। इसके बाद मार्केट फर्दर फॉल करती है और यहाँ पे जो बाउंस आया ये देता है आपको असली ट्रेड का मौका, क्योंकि ये मैंने बहुत बार टेक्निक आपको बहुत बार समझाई है कि अगर फर्स्ट कैंडल से कोई हाई या लो बनता है और वो नेक्स्ट 30 मिनट्स ब्रेक नहीं होता है तो दोबारा जब मार्केट उस लेवल पे आएगी वो लेवल काम करेगा और वहीं से मूव आएगा। एग्जैक्टली वही हुआ, डिप आया, रैली करते हैं, लेकिन कहाँ तक? मॉर्निंग के टॉप तक, मॉर्निंग की फर्स्ट कैंडल के टॉप तक, और वहां से आप ये पूरा गजब का क्रैश कैच कर सकते थे, क्योंकि क्रैश में सिर्फ रेड कैंडल्स देखने को मिली है। और आज असली मैजिक देखा होगा आपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का, ट्रेल करते एंट्री करते जैकपॉट प्रॉफिट मिला है यार, क्योंकि फॉल जो है वो इतना बड़ा था जो पूरे वीक में मूव नहीं आता है। 450 पॉइंट्स का मूव देखने को मिला है हमें, तो अच्छा खासा मूव था। आप बहुत अच्छे से इस फॉल को प्ले कर सकते थे। बहुत क्लियर सेटअप है, जिन लोगों को नहीं पता है फिर से समझा देता हूँ। इस कैंडल से हाई बना है और इस कैंडल का लो बना है। लो तो अगली कैंडल से ब्रेक हो गया, लेकिन उसके बाद फिर काफ़ी कैंडल तक हम हाई ब्रेक नहीं करते। नेक्स्ट थर्टी मिनट्स तक अगर ये हाई ब्रेक नहीं करते हैं तो दोबारा यहाँ पे लेवल बन जाता है और यहाँ से मार्केट में मूव आता है। तो ये चीज़ है जो मैं आपको रेगुलर सिखाता हूँ। आज आप ये यूज़ करके बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते थे। लेवल भी था यहाँ पे और ये सेटअप भी था, तो बहुत अच्छा ट्रेड आप यहाँ पे बना सकते थे, बहुत अच्छा फॉल आप यहाँ पे कैच कर सकते थे। लेकिन उसके बाद डे एंड में थोड़ी बहुत रिकवरी आई है, मार्केट रेंज में ही थी लेकिन थोड़ी बहुत रिकवरी आई है। अच्छी चीज़ बस ये हुई है कि हम 24,000 के अबव क्लोज हुए हैं। और पोजिशनली भी मैंने आपको क्या कहा था कि भाई या तो हम 25,000 के अबव जाएंगे तब बुलिश एंट्री बनाएंगे, या एक बड़ा फॉल आ जाएगा, हमारी ट्रेंड लाइन है पोजिशनली एक, उस ट्रेंड लाइन पे आ जाएंगे तब बाय करेंगे। तो अभी ट्रेंड लाइन पे आई नहीं है, ट्रेंड लाइन पे आएगी तो बाय करेंगे, या तो अपसाइड 25,000 तो अभी भूल जाओ काफ़ी दिन के लिए, ये तो अब जल्दी से आने वाला है नहीं, ठीक है। Nifty में ऐसा दिन था, bank nifty में देख लो वहाँ भी परफेक्ट सेटअप था। Bank nifty में टॉप कहाँ बना, लेवल था यार, Fifty thousand seven thirty five exact level, और वही टॉप बना है। ये लेवल मैंने आपको बताया था, वही टॉप बना है, वहीं से पूरा फॉल आया। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से आप ये पूरा फॉल कैच कर सकते थे। डी एंड में मार्केट रेंज में थी तो ज़्यादा ट्रेड्स के मौके नहीं थे, बस ये फॉल आपको कैच करना था। जब ये लेवल ब्रेक हुआ, इसके बिलो थी मार्केट, तो क्लियर था मार्केट में फर्दर फॉल आएगा, आप ये फॉल कैच कर सकते थे। लेकिन आज की मार्केट हो चुकी है, कल क्या करना है, Nifty bank Nifty दोनों में ही डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, ओवरऑल सेंटीमेंट नेगेटिव है, वो क्लियरली दिख रहा है, उसके रीजंस भी मैंने आपको बता दिया। सबसे बड़ा रीज़न है यूएस में रिसेशन का, तो उसकी वजह से ओवरऑल सेंटीमेंट नेगेटिव है। और जब तक मार्केट साइन ना दे अपसाइड जाने का, तब तक बुलिश एंट्री नहीं बनानी है। ये नहीं कि रैंडमली अब डिप्स को बाय करने लग जाऊं, नहीं, सेंटीमेंट नेगेटिव है, मार्केट और भी फॉल कर सकती है, क्लियरली अभी ये दिख रहा है। जब तक मार्केट हमें बाउंस का साइन नहीं देगी, हम पोजिशनली भी रैली में एंट्री नहीं करेंगे, इंट्राडे भी नहीं करेंगे। तो कल के लिए सेटअप डिस्कस कर लेते हैं, क्या एग्जैक्टली एक्सपेक्टेड है, ओवरऑल सेंटीमेंट क्लियर है कि नेगेटिव है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं रखना है। लेकिन कल करना क्या है वो डिस्कस कर लेते हैं। देखिए Nifty में इमीडिएट भाई ट्वेंटी फोर थाउजेंड थाउजेंड का मल्टीपल है तो एक लेवल यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद डायरेक्टली लेवल है हमारे पास twenty three thousand three hundred, mid में लेवल मार्केट में बने नहीं थे तो हमने डिस्कस भी नहीं किए। तो कल करना क्या है, सेटअप क्या है कल के लिए। मार्केट में पहली चीज़ ट्वेंटी फोर थाउजेंड इंपॉर्टेंट है, लेकिन हो सकता है ये हम गैप डाउन ओपनिंग में ही ब्रेक कर दें, क्योंकि सेंटीमेंट नेगेटिव है और भी मार्केट फॉल कर सकती है, अभी कोई रिवर्सल का साइन नहीं मिला है तो और फॉल कर सकते हैं। अगर मान लो कल भी एक गैप डाउन ओपनिंग होती है तो क्या करना है, सेम स्ट्रैटेजी को यूज करना है। कौन सी सेम स्ट्रैटेजी? फर्स्ट कैंडल, जो हमारी फर्स्ट कैंडल होगी उसका हाई और लो मार्क करना है, ठीक है। कब मार्क करना है? अगर वो थर्टी मिनट्स ब्रेक नहीं होता है तो। मान लो गैप डाउन ओपनिंग हो रही है, ओपनिंग के बाद जैसे आज हुआ, नेक्स्ट थर्टी मिनट तक हमने ये हाई ब्रेक नहीं किया तो यहाँ पे लेवल बनेगा, इस लेवल से ट्रेड मिलेगा। मान लो ओपनिंग के बाद मार्केट कल थोड़ा बाउंस करने लगे और दोबारा लोअर साइड लेवल पे आए, तो यहाँ पे एक लेवल मार्क कर लेना, लोअर साइड फर्स्ट कैंडल का लो और हाई मैं बना के दिखा देता हूँ ताकि डाउट ना रहे। ये हमारी फर्स्ट कैंडल है, ठीक है। मान लो ये कैंडल बनी, इसके बाद मार्केट थोड़ा ऊपर जाने लगे, जा रही है हाई, तो मार्केट ने तीन कैंडल में ब्रेक कर दिया, यानी थर्टी मिनट से पहले ही ब्रेक कर दिया। क्यों? क्योंकि ये हमारा चार्ट है फाइव मिनट टाइम फ्रेम का, तो फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट यूज़ करना है। तीन कैंडल ने ब्रेक कर दिया तो हाई का कोई यूज़ नहीं है, लो का यूज़ आएगा। लो मार्केट ने ब्रेक नहीं किया, दोबारा जब मार्केट लो पे आएगी ना, ठीक है, उसके बाद देखना है कि लो पे आके मार्केट ग्रीन कैंडल बना रही है। अगर ग्रीन बनाएगी तो यहाँ से बाउंस बैक और रैली के लिए ट्रेड बनाओ, और अगर यहाँ इस लेवल को ब्रेक कर दिया तो मार्केट में और बड़ा फॉल आएगा।
मार्क करना है यहाँ पे लेवल और फिर देखना इस लेवल पे कैसे मार्केट रिएक्ट कर रही है। जैसे आज था हाई पे मार्केट का लेवल बना, लेवल पे आके मार्केट ने रेजिस्टेंस फेस की तो मार्केट में फॉल आया। तो कल देखना लेवल पे आके मार्केट रिएक्ट कैसे कर रही है। हाई और लो का कॉन्सेप्ट यूज़ करना है, फर्स्ट कैंडल का हाई और लो मार्क करना है। जिस साइड थर्टी मिनट्स ब्रेक ना हो लेवल, वो लेवल मार्क होगा। ये नहीं कि दोनों ही लेवल मार्क करने हैं। आज लो लेवल मार्क नहीं करना था क्योंकि लो लेवल तो नेक्स्ट फाइव मिनट में ब्रेक हो गया था, तो लो का काम नहीं था, हाई का काम था। तो ये काम करना है कल आपको, और इस सेटअप से कल आपको Nifty में ट्रेड्स बनाने हैं। गैप डाउन ओपनिंग एक्सपेक्टेड है, सेंटिमेंट नेगेटिव है, अभी भी डिप को बाय नहीं करना है। जब डिप को बाय करना होगा मैं बता दूंगा, अभी नहीं करना है, अभी वो सिनेरियो नहीं है मार्केट में। और इसके अलावा एक और चीज़ जिससे आप ट्रेड बना सकते हैं, तो फर्स्ट कैंडल है ही, इसके अलावा यूज़ करना है सुपर ट्रेंड, उसमें जो डायरेक्शन मिले उसके थ्रू भी आप ट्रेड बना सकते हैं। तो दो चीज़ें हैं, फर्स्ट कैंडल के हाई या लो से ट्रेड बनाओ या सुपर ट्रेंड से ट्रेड बनाओ। अभी स्ट्रैटेजी से ही ट्रेड बनेगा, कल लेवल से नहीं बना सकते क्योंकि लेवल पहली चीज़ है नहीं, यहाँ पे बने नहीं है लेवल। और दूसरी चीज़ लेवल गैप डाउन में ही ब्रेक हो जाएंगे तो उनसे ट्रेड नहीं बनेंगे, स्ट्रैटेजी कल यूज़ करनी है। Nifty में ये सेटअप है, bank nifty में देख लेते हैं, bank nifty में लेवल्स हैं लेकिन यहाँ भी गैप डाउन ओपनिंग एक्सपेक्टेड है। तो लेवल्स पहले देख लो है क्या क्या। फिफ्टी थाउजेंड टू थर्टी यहाँ पे हमारा जोन है, फोर्टी नाइन नाइन सिक्सटी से फिफ्टी थाउजेंड का, उसके बाद forty nine seven hundred, forty nine five hundred, forty nine two thirty, उसके बाद फिर से एक जोन फोर्टी एट नाइन फिफ्टी से फोर्टी नाइन थाउजेंड। अब यहाँ पे क्लियर सेटअप है। यहाँ पे क्या देखना, ओपनिंग कहाँ हो रही है। मान लो ओपनिंग होती है यहाँ पे फोर्टी नाइन फोर हंड्रेड पे, तो अपसाइड लेवल ये है, डाउन साइड लेवल ये है, यहाँ ओपनिंग हो गई। उसके बाद देखना कौन सा लेवल ब्रेक हो रहा है। ओपनिंग के बाद अपसाइड रेजिस्टेंस को ब्रेक करेंगे तो रैली, और लोअर साइड सपोर्ट को ब्रेक किया तो मार्केट में फॉल। ये सिंपल क्लियर कल के लिए bank nifty का सेटअप है। जहां ओपनिंग हो इन लेवल्स के मिड में ओपनिंग देखनी कहाँ हो रही है और उसके बाद किस लेवल को मार्केट ब्रेक कर रही है। अपसाइड ब्रेक करेगी तो रैली और डाउन साइड ब्रेक करेगी तो मार्केट में फॉल आएगा। सिंपल क्लियर कल के लिए ये सेटअप है। होप क्लियर है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। फिर भी कुछ पूछना है कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना एंड चैनल पे नए हैं तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इससे ज़्यादा रियलिस्टिक, प्रैक्टिकल और परफेक्ट एनालिसिस आपको और कहीं नहीं मिलेगा। ये हम बार बार प्रूव करते हैं, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।